हीरो नंबर वन फिलम बीवी नंबर वन कुली नंबर वन एक फेंकू नंबर वन है फेंकू नंबर वन फेंकता है फेंकता है रोज फेंकता है उरे देश को धोका दिया है मुखोता पहन के घुमा करते थे मोदी साथ नखाऊंगा नखाने दूँगा पकडलो पूंच 30,000 करोड रुपए सीधा राफाइल में सीधा 30,000 करोड रुपए गपा गप खाया और ठका ठक खिलाया ठोको दाली आये थे 2014 में गंगा के लाल बनके और जाओगे 2019 में राफाइल के दलाल बनके बहनों भाईयो बहनों भाईयो मुझे बरेली बड़ी अच्छी लगती है क्योंकि जुमका यहीं तो गिरा था ठोको अ ताली ठोको बहनों भाईयो आस्म बड़ा अच्छा लगता है क्योंकि मुझे चाहे बड़ी अच्छी लगती है यहां की पकडलो पूँच यह परदान मंतरी है अ जापान के ले गए लिए जापान बड़ा अच्छा लगता है क्यों भई जब मैं चोटा था तो मेरे पिता जी कहते थे बाल नरेंदर ढान ले और टोको तालि अधरे शाम जूट बोलता है कि अधरे शाम बात करोडों की अधर करोडों की दुकान पकोडों की और संघत भगोडों की ठोको तालि Ziyeva मोधी भगा शक्ति भाई आप क्या है मैंने मुझे ऐसा लगा के कहीं सनी दिवो ला गया ठोको ठोको आँ शक्ति मतलब शक्ति का मतलब दुर का माता उल्सो समझे के नहीं पांचों उंगलियां तुमारी इकठी हो गई तो घूसा बनके 32 सी निकाल देंगी ठोको ठाली ठोको मत रोको पहले चौकीदार शक्ति भाई पहले चौकीदार कहा करते थे जागते रहो जागते रहो हमारा चौकीदार अमीरों को कहता है पैसे लेके भागते रहो भागते रहो ठोको ताली ठोको तीन सो च्छतिस तीन सो चाउशट तीन सो चाउशट वाईदे किये थे नरेंदर दामोदर दाश्मोदी तुमने इस देश की जनता को तुमने तीन सो चाउशट वाईदे किये थे गंगा साफ कर दूँगा पंद्रा पंद्रा लाख ला दूँगा लोग पाल बना दूँगा दो करोड नोकरी दे दूँगा क्या मिली दो करोड नोकरी गंगा साफ हो गई लोग पाल बन गया ओ पंद्रा पंद्रा लाख तुम्हारी जेव में आ गया तो मिला क्या बाबा जी का ठुलू ठोको ताली ठोको ठिका के ठोको क्या मिला तुम यहां आके बावनगर में आके तुम नारियल लगा के गए लगाए तोड़ा ठैंकर के नारियल लगाए तोड़ा के नी तोड़ा एरपोर्ट के लिए तोड़ा के नहीं तोड़ा बोलो तोले सर्फ तोड़ा के यहां यह दस साल पहले की बात है नारियल ऐसा तोड़ा के वहां नारियल का पेल बढ़ गया उस पे भी नारियल लग गया ठोको ताली ठोको लेकिन तुम्हारा एरपोर्ट नहीं बना रोड बना दूँगा ये करा दूँगा अंदर वाले जाके शहर के अंदर घुसोद रोड तो ये नहीं पता रखता रोड में सड़क में गड़ा है के गड़े में सड़क है कोई अपनी लुगाई को लेके जा रहा हो और आगे नहीं देखता पीछे देखता रहता है रहे गई के ढहे गई ठोको ताली ठोको कि इंडस्ट्रियल हब बनाने के लिए बोल के गए तुम यह सब लिखा है मेरे पास कि इंटरनेशनल एरपोर्ट बनाने के लिए तुम बचन देके गए कोई रेलवे करेक्टिविटी नहीं जो इंडस्ट्री थी वो चली गई सिर्फ डाइमंड इंडस्ट्री बच गई है क्या रह गया है कुछ नहीं तुम कहां करते थे दस रुपए का पेन लो तो पक्का बिल लेना तो राफाइल का बिल मांगते हैं तो तुम बिल बिलाते क्यों हो फिर ठोको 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 ताली ठोको क्यों बिल बिलाते हो तुम किस तरह का विकास किया है तुमने थें 364 वाइदे अरे पेट खाली है तुम योगा कराए जा रहे हो यह नीचे पेट खाली है तुम योगा कराए जा रहे हो जेब खाली है तुम खाता खुलाए जा रहे हो और खाने को खाना नहीं है शोचाले बनाए जा रहे हो ठोको तली वारे मोदिवा भैनों भाईयो मेकिन इंडिया बनाएंगी हर चीज भैनों भाईयो भारत में बनेगी पकड़लो पूँच सरदार पटेल का बुट चीन से राफाइल प्लेन फ्रांस से बुल्लट ट्रेन जापान से तो हिंदुस्तां वालों से क्या बनवाओगे पकड़े तलवाओगे मोदी साहाब यह पकड़े तलने के लिए रखे हुए हो नरेंद्र दमोदर्दास मोदी तुम लोगों को बांटते हो तुम वोटों की पोलराइजेशन करते हो अरे नवजोज सिंग सिदू कुरान शरीफ को मानता है भगवत गीता को मानता है गुरु गरान साब को मानता है लेकिन सियासी लोगों की सबसे बड़ी धार्मिक गरंत है हिंदुस्तान का समविधान मैं समविधान को सबसे पहले मानता हूँ इसलिए ना मंदिर की बात हो, ना मंदिर की बात हो, ना मस्जिद की बात हो, अरे प्रजा बेरोजगार है, पहले निवालों की बात हो, पहले रोटी की बात हो, औरत के सम्मान की बात हो, किसान की पगडी की बात हो, तुमने कौन सा वचन पूरा किया है बेच दिया तुमने ये देश बेच दिया नरेंदर मोदी तुमने अमबानियों को बेच दिया सरकारी कमपनियां मार के तुमने ये दो प्राइवेट कमपनियां जो पाल रखी है अंबानी और अडानी जो गाना गाते हैं सबेरे शाम नाच मेरी बुल-बुल ठोको ठोको सबेरे अंबानी और अडानी दोनों खड़े हो जाते हैं दाएं बाएं राहू के तू नाच मेरी बुल-बुल के पैसा मिलेगा कहा कदर दान अंबानी अडानी जैसा मिलेगा ठोको बाली 45,500,000 करोड़ रुपए का बी-स-NL यार बोलना बंद कर दोस्त है दोस्त है पांच-लाइस-Hजार करोड़ रुपए का बी-सनल गिर्वी रख दिया नरेंदर भाई मोदी ने आठ अजार करोड के घाते में लाके खड़ा कर दिया और फोटू किचाते हो हस्ता हुआ नूरानी चेहरा जीयो दंदनादन जीयो दंदनादन जीयो दंदनादन नौसो करोड़ रुपे के फायदे में जीयो दंदनाद और आठ अजार करोड के नुक्सान में बी-सनल 16 कांट्रेक्ट दिलवाए तुमनें अंबानी और अडानी को कोई 6-6-8-जार करोड का फाउज के कांट्रेक्ट कोई 7-7-जार करोड का कोई शिपिंग का कांट्रेक्ट सब सरकारी कंपनियों को मार डाला HCL को मार डाला DRDO को मार डाला तुम बिजनेस मैनेजर हो तुम बिजनेस मैनेजर हो अंबानी और अडानी के यह मैं डंके की चोट पर कहता हूँ अरे का है का तुछ चोकीदार है मचके आदेश में हाहा कार है GST और नोट बंदी ले बैठा दुकान को करजा ले बैठा किसान को नशा ले बैठा नौजवान को अब है 15 लाह का आज भी इंतजार है काहे का तुछ चोकीदार है प्लैक मनी लाओंगा अरे सारीत ब्लैक मनी नरेंदर दामोदर दासमोदी तुमने गुलाबी कर ली गुलाबी ठोकोता ली बाहर नोट बंदी और अगर नोट बंदी और जीएस्टी ही मुद्दे थे तो इन मुद्दों पे चुनाव लड़ो ना आओ ना खड़े हो के यहां भावनगर में बोलो तहनों भाई यह तुम्हें नोट बंदी कैसी लगी कुछो तो जरा ठोकम ठोक पीशे पढ़ेंगे पिर बोलो जीएस्टी जीएस्टी लगाया पांच लाख सूरत में व्यपारी एक दिन में खड़े होके तुम्हारे पीशे पढ़ गए जब धुआ निकला चारो तरफ से तो तुम्हारी चाय फटने लगी थी तुम्हारी चाय फटने लगी थी, जनता किसी और से पटने लगी थी और इसलिए GST घटने लगी थी, टोको ताली, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, अमित्षा साब ने 700 करोड रुपे, और जहाँ जहाँ नोट बंदी हुई, पांच हजार का नोट बंद, हजार का नोट बंद, पांच सो का नोट बंद, और सौ का नोट चलू किया अमेरिका ने, इंग्लेंड ने पांच हजार पाउंड बंद, हजार पाउंड बंद, दो हजार पाउंड बंद, और पचास पाउंड का नोट शुरू किया, यहां अंधेर नगरी चौपट राजा तके सिर भाजी तके सिर खाजा उल्टी गंगा भादी मोधी तुमने पांसो का नोट बंद किया हजार का नोट बंद किया और दो हजार का गुलाभी कर दिया वारे वाह वाह थोको ताली थोको मैंने तो गाल गुलाबी तुने नोट गुलाबी ठोकोट ताली चोर के लिए मैं कहता हूँ डंके की चोट पे तु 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 जाना घरीब का जाना वर्जित होता है मोदी सहाब वर्जित होता है तुम चौकीदार उनी अमीरों के हो हर कॉंट्रेक्ट अंबानी को सरकारी कंपनिया खतम हो गई स्टील अथारिटी ऑफ इंडिया चार लाख चार हजार करोड का फाइदा था दो हजार दो बनमे करोड दो हजार चौदा में दो हजार बनमे करोड का फाइदा और दो हजार सोला में चार हजार करोड का घाटा भेल बियेचियल वो फाइदे में थी छे साथ हजार करोड रुपए के तुमने आठ हजार करोड में डुबो दिया ओएन जी सी ओल एन नैचरल गैस एक लाग करोड जेव में था नंगी करके खड़ी कर दी नंगी करके एक लाग करोड से 296 करोड रह गए बरबाद हुई कमपनिया खरीद वाई तुमने एक वाईदा तुमने भावनगर के साथ पुरा नहीं किया और आज खरीब को किसान को कोई फाईदा नहीं हुआ वो मामा तो गया उदर क्या नाम था उसका शिवराज क्या शिवराज सिंग चावान मामा तो गयो और अब ये उपर ठाकुर भी गयो अंधा गुरू बहरा चेला दोनो नरक में ठेलम ठेला नोट बंदी में 700 करोड रुपे अमित्षा जी अहमदाबाद जिसके बैंक के डारेक्टरों वहां जमा कराए 700 करोड जैनती भाई ने 600 करोड राजकोट में जमा कराए वो मुंडे जी उनकी बेटी 660 उन्होंने जमा कराए साड़े 22,000 करोड रुपया तुमने काले धनका गुलाबी कर दिया और यदि 5 दिन में जवाब देना जवाब देना शाह साब आप जवाब देना जदि 5 दिन में साड़े 700 करोड जमा होने थे तो एक घंटे में 12,000 लोग लाइन में खड़े होके अगर धाई लाख जमा कराते तब वो होते थे और एक घंटे में कोवापरेटिव बैंक में अगर बारा लोग थूक से गिंते हैं नोट, अगर बारा लोग लाइन में खड़े हो के धाई लाग जमा करा दें तो मैं तुमारी टांगों से नीचे निकल जाओंगा चूटे हो तुम, चोर हो तुम, फरे भी हो तुम, देश को बेचने वाले हो तुम सी बी आई मार डाली, रो के भेद खोल डाले, जुडिशरी उचने आए पालिका, चोराहे पे खड़े होके प्रेस कांफरेंस कर रही है, एक फौज बची थी, तो वो योगी कहता है, मोदी जी की सेना पकड़ लो पूँच, कहे का योगी सत्ता का लोबी, खोद दो इसकी गोबी, ठोको ताली, मोदी जी की सेना, ये सेना हिंदुस्तान की थी, नरेंदर भाई मोदी, और हिंदुस्तान की रहते दम तक रहेगी, तुम मुद्दों से भटकाते हो, अब तुम मुद्दों पे आने वाले नहीं हो, तुम जानते हो, के पबलिक खिराफ हो चुकी है, तीन-तीन स्टेट में राहुजी ने जो कहा, तुम ने पांच साल में 365 वादे नहीं किये, और तीन-तीन स्टेट में, 36 गड़ में, मध्यपरदेश में, राजस्तान में, राहुल गांदी ने कहा था, कि जितन सरकार ने गी, 10 दिन के अंदर करजा माफ होगा, किसानों का 10 दिन तो क्या, तो खंटे के अंदर 50 लाख किसानों का करजा माफ हुआ, दो लाख रुपे करजा लेता है किसान और दो हजार रुपे दे नहीं पाता तो तुम उससे ब्लैंक चेक लिखवाते हो उससे जेल में ठुकवाते हो पहले डिफॉल्ट पे कौपरेटरिब बैंक के बार उसकी फोटो लगवाते हो अडानी ने एक लाख करोड रुपेया नहीं दिया मोधी साब उससे ब्लैंक चेक क्यों नहीं लिया तुमने अंबानी ने चलिस हजार करोड रुपेया नहीं दिया उससे ब्लैंक चेक क्यों नहीं लिया तुमने इसार ने 37 हजार करोड नहीं दिया से ब्लैंक चेक क्यों नहीं लिया तुमने तुमने पेटरोल और डीजल पे धाइसो परसेंट और चार सो परसेंट ड्यूटी लगा दी तुमने कॉंग्रेस की सरकार से पांच लाख करोड रुपए ज़्यादा कमाई तुमने अमीर लोगों को सतारा लाख करोड रुपए एंपिये दे दिया एंपिये क्या के बैंकों के साथ सरकारी बैंकों के साथ साथ गांट करके करजा तो ले लो वापिस मत करो कांग्रस ने इस देश को पांच गांधी दिये महत्मा गांधी सत्य के पुजारी धर्म पे खड़े राजीव गांधी इंदिरा गांधी जिन्होंने त्याग किया बलिदान किया देश के लिए हताहत हो गए सक्तियां सहने के लिए पत्थर का जिगर करो और कौम की सातिर जो क होनिया गांधी प्रियांका गांधी राहुल गांधी और बीजे पी ने तीन मोदी दिये निरव मोदी ललित मोदी और तीसरा नरेंदर मोदी जो बैठ गया अमबानी की गोदी ठोको ताली ठोको ताली कि खड़ा है नवजोद सिंग सिद्धू नरेंदर दामोदरदास मोदी खड़ा है भावनगर में बुला लो जहां मरजी बुलाना है तुम डराते हो ना भावनगर में लोगों को तुमने लोक तंतर को डंडा तंतर बना दिया है तुमने लोक तंतर को भे तंतर बना दिया है तुमने लोक तंतर को प्रोल तंतर बना दिया है भैसे राज कर रहे हो तुम लोगों की आवाज तुम्हारे कानों तक पहुंचती नहीं है लेकिन सिद्धू है सरदार भी है और असरदार भी है करे जो फूल की रक्षा उसे हम खार कहते हैं खार होता है कांता जुका देती जो गर्दन को को उसे हम हार कहते हैं लगा कर जान की बाजी करे जो देश की रक्षा रखे जो तार पे सर को उसे सरदार कहते हैं यह सरदार लल कारता है नरेंदर दामु दर्दास मोदी तुमें यहां तुमारे घर में यहां चारा है पे खड़ा होके यदि तुम में धम है यदि तुम सचा भीदार नहीं हो तो आओ इस सिद्दू के साथ बहस कर लो हिंदुस्तान के किसी कोने में तुम्हारे घर बुलाओ वहां आ जाता हूं जदी हार गया तो सिद्दू सदा के लिए राजनीती को छोड़ देगा आओ मैदान में आमोदी आओ मैदान तुम दराते हो तुम धंकात हो तुम लोगों को जैल में ठुकवाते हो जो तुम्हारे साथ चले वो राश्ट्र भक्त जो सत्ता पक्ष को सवाल करे वो एंटी नैशनल तुम से बड़ा राश्ट्र द्रोही मैंने देखा नहीं आज तक आज तक नहीं देखा जिसने सब सरकारी कंपनियों को बेच के अम्वानियों के पेट भरे नाम लो बी एस एनल भेल सेल आर आई एन कोल इंडिया सब पर बाद कर दी तुमने और हवाई जहाज में जिसमें तुम दो साल हवा में घूंगते रहे हो हवा में ही रहे हो तुम पैराशूटर हो ग्रास रूटर नहीं रहे अब उड़ा कर पंक ले जाएं वहां तक शौक से जाओ लेकिन याद रखना पाओं के नीचे की जमी ही काम आएगी आओ बताओ कि तुमने नहीं बेचा हिंदोस्तान को तुमने नहीं दिये कांट्रेक्ट और तो और मैं सबसे बड़ी बात इस जम्ता की अदालत में पूछता हूँ कि BSNL पांच लाख पचास हजार करोड का इंफ्रास्ट्रक्चर तुमने आज तक 4G BSNL को नहीं दिया आज तक तुमने 4G BSNL को नहीं दिया तपड़ उल गए BSNL के गिर्वी हो गया तुमने 4G दिया किया तांका बिड़ा है तुमारा किया तांका बिड़ा है तुम इन दोनों को बंगलादेश लेके गए अडानी और अम्बानी को 3 रुपए की बिड़ली जारखंड में जो बनती है सारे 7000 करोड में जारखंड करजई हो गया बिड़ गया बरबाद हो गया लेकिन तुमने आदानी को 3 रुपए की बिड़ली बंगलादेश में 6 रुपए में बिखवाई ये राश्ट्र भक्ती है तुमारी ऐसे फीरों के अम्भानी और अडाणियों के और दूसरे किसानों के talked ने किसानों के माफ किया है बातologists करहं हजार करोण है दम है अकफेत्KO बेवकूवफ बिनाओ के भाई अब तो बंदर बेवकूव नहीं बनते तुम इन्सानों को बेवकूव कैसे बना लोगे दस लाग का कोट पहन के टोपियां पहनाते हो एक बंदा टोपियां बेचता था और बर्गत के पेड़ के नीचे सो गया चार-पांच बोटली टोपियां थी तो बंदर आये टोपियां उठा के ले गए भगा भगा अपने पिता जी के पास गया दादा जी के पास कहा रहा दादा जी मेरी टोपि ले गए दादा बोले इसमें क्या टोपि पहनना ऐसे करके ठां करके नीचे मारना बर्गत के नीचे खड़े होके बर्गत के नीचे गया टोपि पहनी ठां करके नीचे मारी बंदरों ने भी ठां करके नीचे मारी नहीं थे क्या ठोको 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 तुम बेवकूफ बना के जा रहे हो सबको तुम बांट रहे हो इस देश को तुम मंदिर मंजजित की राज़ीती कर रहे हो ना राम मिला ना राम मिला ना रोजगार मिला हर एक गली में मोबाइल चलाता हुआ एक भे रोजगार मिला ठ जक्ति भाई एक पॉइंट टू जीडीपी है हमारी नौकरी दूँगा दो करोड पर साल दस करोड नौकरी मिली आठ लाक खोदा बहार निकली चुहिया दो आठ लाक चाइना की सिक्स पॉइंट टू है जीडीपी ग्रोफ रेट सिक्स पॉइंट टू 65 मिलियन नौकरी होती है एक दिन में 35,000 नौकरी होती है पिछले साल एक करोड दस लाक नौकरी चली गई बी एस एनल 30% नौकरी चली गई तंखवा देने के पास दिया डियो जो डिफेंस की जिनोंने बड़े बड़े यान बनाए अंतरिक्ष में भेजे वो तंखवाएं नह वोट अंबानी अडानी को डाल ली है देश दुरोईयों को डाल ली है तो फिर इसको वोट डाल देना लेकिन यदि हिंदुस्तान अखंद भारत हिंदुस्तान के संविधान मात्री शक्ती मात्री शक्ती की बात करता है मैं कहता हूं यह पहली पार्टी है कॉंग्रस जिसन ने देश का प्रधानमंत्री महला बनाया इंद्रा जी JISने प्रेजडंड ओ इंडिया पाटिल मेडम वो प्रधानमंत्री बनाईं जिसने स्पीकर मीरा कुमार वो जार कन्याएं 36 गड़ में चोरी हुई तुम्हारे राज्यों में और बंबई की मंडियों में बिकी मध्यप्रदेश तुम्हारे राज्य बीजेपी के रेप में नंबर वन था क्या सम्मान दिया है तुम बेटी बढ़ाओ बेटी बजाओ की बात करते हो प्रंग करते हैं आजादी की शाम नहीं होने देंगे वीरों की समाधियों को बदराम नहीं होने देंगे जब तक तन में गरम लहू की एक बूंद भी बाकी है भारत माता का आँचल निलाम नहीं हो जो सब भे समाज में औरत का सम्मान नहीं हो सकता, वो पतन है उसका अरे मैं जब शादी नहीं हुई तो मुचे खड़ी रेती थी मेरी शादी हुई है, देखो मुचे ठाएं नीचे और देखो, अरे शक्ती जी की तो हैं जो साथ बैठे हैं सब ओप साफ की तो है यह नहीं अरे बंदा कितना बबर शेर हो जाए घर में जा के म्यों म्यों करता है और सच बात तो यह है कितना भी बड़ा बबर शेर हो जाए सवारी तो दुरगा ही करती है ठोको ताली ठोको किसान की पगड़ी को वोट डालना खतम कर दिया किसान बीमा योजना में 16,000 करोड अंबानी अडानी ताटा दिरला ये लूट के ले गए 16,000 करोड पब्लिक की कमपई अभी 2-3 मिनट रह गए मैं तो आज खोपड़ खोल देता इसके एक मिनट रहे गए एक मिनट में तो मैं बहुत कुछ कर दूँगा नारे लगवा दूँगा है बीमा योजना खतम MSP's income डबल कर दूँगा खुद कुशियों पे खुद कुशिया ये राहुल गांदी है जो कहता है वो करता है राहुल गांदी ने कहा है कोई गरीब कोई मजदूर फिकर मत करना कोई गरीब घर बैठे 72,000 रुपया साल तुमारे आएगा आएगा मेरे भाई आएगा पांच करोड गरीबों को आएगा गुर्गो बिन सिंग ने कहा था बंदा वो अच्छा जो वचन का पक्का औरत वो अच्छी जिसकी आँखों में शर्म और हया होती वही भगवान राम ने कहा वही भगवान राम ने कहा रगुकुल रीट सदा चली आई प्राण जाए पर वचन न जाए तुम इस देश को बांटते हो तुम देश को बांटते हो ज़ि उच नीच मानते भगवान कृषिन तो सुधामा को कले न लगाते ज़ि भगवान राम उच नीच मानते तो शबरी के बेर न खाते ज़ि गुरु गोबिन सिंग पाच्छा उच नीच को मानते तो खालसे की रचना न करते नरेंदर दामो दर्दास मोदी तुम्हारा खेल खतम वो किसान ठेर जा यार पंदरा सेकिंडी तो है आखरी बात वो किसान खड़ा था पोस्टर लगा था अब की बार मोदी सरकार मैंने कहा यह क्या लिखा यह कह रहा है हसरा हूँ मैं कहा क्यों कह रहा है जब यह कहता है अब की बार मैं कहता हूं बस कर यार तो मैं कहूंगा अब की बार तो तुम कहना हाँ अब की बार अब की बार अबे अब की बार अब की बार अब की बार बुरे दिन जाने वाले हैं और राहुल गांधी आने वाले हैं ठोको ताली ठोको ठोको मत रोको हमने हिंदुस्तान को वोट डालनी है मेरे परमात्मा तुम हो कौन कहता है परमात्मा मंदिर में मस्जिद में या किसी गुरु दुवारे में छुपा है, जैसे तिलों में तेल छुपा है, सागर में लहरे, फूलों में खुश्बू, गन्ने में गुड, दूद में मक्षन, वैसे ही वो परमात्मा, हरी, नारायन, अल्ला, वाहे गुरु बन के तुम्हारे दिलों में तुम्हारे भीतर और जो भगवान के आगे जुक के कहता हूँ, वही तुम्हारे सामने कहता हूँ, वही बगवान के दर पे कहता हूँ, तुम्हारे धर जुक के कहता हूँ, जुकते वो हैं जिनमें जान होती है, अकड़ना तुम मुर्दों की पहचान होती है, जुक के तुम्हें कहता देरे शक्ति भाईया को मांगना नहीं आता इन्हें अपना बना लो सुख दुख का साझी बना लो भाव नगर MP बनाओगे तो प्राइम मिनिस्टर बनेगा अगर MP नहीं बनाओगे तो प्राइम मिनिस्टर कैसे बनेगा इकथे हो जाओ एकता में ताकत है संगटेत हुई शक्ती जीत का कारण बनती है विभाजेत हुई शक्ती पतन का कारण बनती है चोटे चोटे तिनके उकथी हो जाएं छपपड़ Κी खाल कीच लेती हैं ये पंचों उंगलियां कोई छोटी है कोई बड़ी है कोई मोटी है कोई पतली ये आपनी ताकत से ॹजार गुना बोज ऊठा लेती हैं और कई बार घुळा बन के 32 पिसे पिनकाल देती हैं। ठुको ताली। और दोनों हाथ कोड़े करके एक बार भारत माता की जयीवत बनाएंगे और फ्र खतम करेंगे। बहरत माता की। बहरत माता की। बात खतम। मैं ज़वान था न जब। अभी भी जवान हो तो छक्का मारता था बॉल बाउंडरी पार